नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रजनीश, स्वागत करता हूं आपका हमारे YouTube channel connecting India Exim solution में। दोस्तों, Connecting India India का ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे आपको export import से रिलेटेड सारी जानकारी डिटेल में बताई जाती है, समझाया जाता है कैसे इंडिया से एक्सपोर्ट करें, कैसे इंडिया में इंपोर्ट करें, उसका प्रोसीजर क्या है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपको उसके लिए बनाने रहेंगे, किस तरीके से मार्केटिंग करके बायर फाइंड आपको करना है, इन सारी चीज़ों के बारे में डिटेल में जानकारी आपको हमारे यूट्यूब चैनल से प्रोवाइड कराई जाती है। तो इसी के साथ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को Subscribe करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हमारे आगे आने वाले वीडियोज के नोटिफिकेशन मिलते रहें। दोस्तों, वीडियो में बढ़ते आगे बात कर लेते हैं आज के सबसे इंटरेस्टिंग टॉपिक की, राजस्थान से आप क्या-क्या प्रोडक्ट एक्सपोर्ट कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप राजस्थान से हैं और आप भी export import के बिजनेस में आना चाहते हैं, एक्सपोर्ट करना चाहते हैं और अपनी आमदनी को जो है दोगुना करना चाहते हैं, अपनी इनकम को जो है बढ़ाना चाहते हैं, तो यहाँ पे export import business आपके लिए बना हुआ है। आप राजस्थान में हैं तो कई सारे ऐसे प्रोडक्ट हैं जो सिर्फ राजस्थान में मिलते हैं और उन प्रोडक्ट का आप एक्सपोर्ट करके काफ़ी अच्छा पैसा जो है यहाँ से कमा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आप राजस्थान से हैं तो सबसे पहला प्रोडक्ट जो है आपके लिए रहेगा मार्बल ग्रेनाइट, जो सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट होता है राजस्थान से। बहुत अच्छी डिमांड इस प्रोडक्ट की रहती है और राजस्थान जो है अपने मार्बल ग्रेनाइट के लिए फेमस भी है काफ़ी। जैसे मकराना का व्हाइट मार्बल हो गया है या और किसी भी जगह के ग्रेनाइट वगैरह जो निकलते हैं राजस्थान के अंदर, ग्रेनाइट और मार्बल जो निकलते हैं उन सब का काफ़ी अच्छा एक्सपोर्ट जो है राजस्थान से रहता है। तो आप जो है ग्रेनाइट और मार्बल के स्टोन के एक्सपोर्ट में आ सकते हैं। देखिए, कंस्ट्रक्शन फील्ड एक ऐसा फील्ड है जो कभी नहीं रुकने वाला फील्ड है, हर जगह कंस्ट्रक्शन होता है और राजस्थान के ग्रेनाइट की सब जगह डिमांड है, चाहे वो गल्फ कंट्रीज हो गया है या वो यूएसए कनाडा हो गया है या वो कोई दूसरी वियतनाम वगैरह, तुर्की वगैरह ऐसी कंट्रीज हो गई, सभी में आपके जो है ग्रेनाइट की डिमांड रहती है। और चाइना के अंदर स्पेशली हमारे ग्रेनाइट्स के मार्बल्स के जो है ब्लॉक्स यहाँ से एक्सपोर्ट किए जाते हैं। तो पहला प्रोडक्ट है आपका मार्बल ग्रेनाइट। आप जो है किशनगढ़ से, राजसमंद से, जालोर, उदयपुर, अजमेर साइड से, इन सब जगह से जो है आप मार्बल ग्रेनाइट जो है परचेज कर सकते हैं और जो है फॉरेन मार्केट में एक्सपोर्ट कर सकते हैं। और इस प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट करना बहुत ही ईजी है, कम डॉक्यूमेंटेशन, कम बजट के साथ में, एडवांस पेमेंट के साथ में आप इस प्रोडक्ट को जो है एक्सपोर्ट कर सकते हैं। इसी के बाद जो दूसरा प्रोडक्ट हम आपके लिए लेके आए वो है आपका वुडन handicraft, जो कि जोधपुर जो है इसके लिए फेमस है। पूरे वर्ल्ड में काफी अच्छा वुडन handicraft का जो है काम जोधपुर कर रहा है, एक्सपोर्ट कर रहा है जोधपुर से, और काफी अच्छे प्रोडक्ट जो है जोधपुर में वुडन के बनाए जाते हैं। तो आप भी अगर जोधपुर से हैं या राजस्थान में किसी भी एरिया से हैं तो आप जोधपुर जाएं, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स को देखें, किस किस तरीके के handicraft वो डेवलप कर रहे हैं वो चेकआउट करें और वहां से जो है आप ये वुडन के handicraft लेके डायरेक्टली इंटरनेशनल मार्केट में सेल कर सकते हैं। वुडन handicraft में डील करने का सबसे अच्छा फायदा है कि इसमें एडवांस पेमेंट मिलता है, क्योंकि देखिए handicraft आप कोई भी कर लीजिए, सब में आपको एडवांस पेमेंट मिलेगा और एडवांस पेमेंट मिलने के बाद ही हम ऑर्डर को एग्जीक्यूट करते हैं, क्योंकि इसमें कई सारे कस्टमाइज ऑर्डर भी आपको मिलते हैं। और जब भी अगर कोई कस्टमाइज ऑर्डर बायर की तरफ से दिया जाता है तो इसका मतलब आपको एडवांस पेमेंट भी इसमें मिलेगा। तो आराम से जो है एडवांस पेमेंट के ऊपर आप इसको काम कर सकते हैं, कम बजट के अंदर कर सकते हैं, कम डॉक्यूमेंटेशन में आप इसको स्टार्ट कर सकते हैं। जोधपुर आईसीडी के द्वारा आप जो है मटेरियल को एक्सपोर्ट कर सकते हैं और न्हावा शेवा मुंद्रा पोर्ट के थ्रू उसको एक्सपोर्ट कर पाएंगे। तो इस तरीके से आप जो है जोधपुर से भी वुडन handicraft लेके जो है एक्सपोर्ट कर सकते हैं। वर्ल्ड में इसकी काफ़ी अच्छी डिमांड भी है। नेक्स्ट प्रोडक्ट जो निकल के आता है यहाँ पे जेम्स एंड ज्वेलरी। तो अगर आप जयपुर राजस्थान के आसपास से हैं तो आप जयपुर से जो है gems and jewellery, imitation jewellery, kundan jewellery का काम बहुत अच्छा है जयपुर के अंदर। राजस्थानी ज्वेलरी भी आप ले सकते हैं और उसको जो है एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे बहुत ईजी वे में आपको जो है जेम्स एंड ज्वेलरी जयपुर से मिल जाएगी और आप जो है वो ज्वेलरी लेके मल्टीपल यूरोपियन कंट्रीज में, एशियाटिक कंट्रीज में बहुत सारी जगह जो है इसकी डिमांड रहती है। यूएसए, कनाडा में भी काफ़ी अच्छी हमारे इमिटेशन ज्वेलरी की जो डिमांड है, तो आप जयपुर से उसको परचेज करके सेल कर सकते हैं। ये प्रोडक्ट भी आप कम पीसेस के अंदर शुरू कर सकते हैं, कम पैसों के अंदर शुरू कर सकते हैं। अगर आपका बजट कम है तो आप तब भी ये जेम्स एंड ज्वेलरी का export business शुरू कर सकते हैं। इसको ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म और डायरेक्ट सेलिंग के माध्यम से या बी टू बी प्लेटफॉर्म या आप जो है सोशल मीडिया के थ्रू भी इसको एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो ये बहुत ईजी प्रोडक्ट है, कम बजट में स्टार्ट हो सकता है और ये भी आपका एडवांस पेमेंट प्रोडक्ट है क्योंकि इसमें भी कस्टमाइजेशन काफ़ी होते हैं और आप जब पेमेंट आता है उसके बाद ही आप इसको डिलीवर करते हैं। तो छोटे छोटे पार्ट में आप इसके शिपमेंट कर सकते हैं, यहाँ पे आपको ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, पेमेंट एडवांस आएगा और जेम्स एंड ज्वेलरी का आप जो है आराम से एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो आप राजस्थान से, तो अभी तक मैंने तीन प्रोडक्ट बताए, marble granite, handicraft and gems and jewellery. इसके बाद नेक्स्ट प्रोडक्ट आ रहा है आपका कारपेट। तो कारपेट का भी बहुत अच्छा काम आपका जयपुर में ही है। जयपुर से जो है आप कारपेट खरीदें और सीधा सीधा इंटरनेशनल मार्केट में बेच दें, क्योंकि अगर आप जयपुर या जयपुर के आसपास से हैं और कारपेट में आप डील करना चाहते हैं तो कई सारी कंपनीज है जयपुर के अंदर, मैन्युफैक्चरर भी हैं जो काफ़ी अच्छा ऑलरेडी एक्सपोर्ट कर रहे हैं। जो कारपेट का एक्सपोर्ट है या तो वो हरियाणा साइड से पानीपत वगैरह से होता है या जयपुर से होता है या आपका भदोही जो बहुत अच्छा कारपेट बनाता है, भदोही उत्तर प्रदेश में भी, तो वहां से भी होता है। पर जनरली आप अगर आप राजस्थान से हैं तो कारपेट का एक्सपोर्ट भी आप राजस्थान से आराम से कर सकते हो। यहाँ से हो भी रहा है, बहुत अच्छा एक्सपोर्ट हो रहा है। उसके साथ में नेक्स्ट जो प्रोडक्ट निकल के आ रहा है वो आ रहा है आपका स्पाइसेस। तो स्पाइसेस में देखो राजस्थानी स्पाइसेस बहुत अच्छे होते हैं। यहाँ पे आप जो है क्यूमिन जो सीड रहता है, नागौरी जीरा बहुत फेमस है, जिसको सिंगापुरी क्वालिटी उसके अंदर आती है, तो बहुत ज़्यादा फेमस है। नागौर से कई सारे लोग जीरा जो है परचेज करते हैं, क्यूमिन सीड परचेज करते हैं और एक्सपोर्ट करते हैं। बड़ी बड़ी कंपनी जो है डायरेक्टली यहाँ से परचेज करती है और एक्सपोर्ट करती है। इवन गुजरात की कई सारी कंपनी जो है यहाँ से परचेज करके ले जाती है और एक्सपोर्ट करती है। तो आप राजस्थानी होने के बावजूद भी अगर इस प्रोडक्ट का एक्सपोर्ट नहीं कर रहे हैं तो आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। आप सीधा सीधा इसको इंटरनेशनल मार्केट में लॉन्च करो। क्यूमिन सीड की डिमांड जो है चाइना में, यूरोपियन कंट्रीज में सभी जगह, तो आप आराम से इसको एक्सपोर्ट कर पाएंगे और इसके लिए आपको ज़्यादा डॉक्यूमेंटेशन की भी जरूरत नहीं रहेगी। आप आराम से जो है इसको जनरली इस प्रोडक्ट को जो है एक्सपोर्ट कर पाएंगे।
उसके बाद आप जो है एग्रो प्रोडक्ट भी यहाँ से एक्सपोर्ट कर सकते हैं, जैसे यहाँ से ग्वार गम का भी अच्छा खासा एक्सपोर्ट किया जा सकता है। यहाँ से आप देख लीजिए गार्लिक का बहुत अच्छा यहाँ पे होता है, तो गार्लिक भी एक्सपोर्ट हो रहा है यहाँ से। यहाँ से आप जो है धनिए का पाउडर कर सकते हैं, धनिया आप साबुत धनिया भी एक्सपोर्ट कर सकते हैं और काफ़ी सारी एग्रो कमोडिटी एक्सपोर्ट कर सकते हैं, जिसमें आपका चावल भी यहाँ पे एक्सपोर्ट किया जा सकता है। बूंदी जिले से चावल को जो है आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं, बासमती, नॉन बासमती सभी तरीके के। तो जो भी गवर्नमेंट के द्वारा अलाउड वेराइटीज़ है अभी राइस की, तो वो आप आराम से यहाँ से एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो कई सारी एग्रो कमोडिटी भी आप सीधा सीधा जो है राजस्थान से एक्सपोर्ट कर सकते हैं। उसके अलावा नेक्स्ट अगर बात करें हम, तो यहाँ पे आपको नेक्स्ट प्रोडक्ट निकल के आ जाता है मुल्तानी मिट्टी। जी हाँ दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ राजस्थान के अंदर ही मुल्तानी मिट्टी का प्रोडक्शन होता है, जो कि बाड़मेर साइड में या फिर राजस्थान के झालावाड़ जिले के अंदर भी मुल्तानी मिट्टी की माइंस है, वहां से भी आप परचेज करके जो है डायरेक्टली मुल्तानी मिट्टी को इंटरनेशनल मार्केट में सेल कर सकते हैं। मुल्तानी मिट्टी एक ऐसा प्रोडक्ट है जहां पे अभी तक ज़्यादातर लोगों की नज़र नहीं है और ये प्रोडक्ट जो है स्किन केयर प्रोडक्ट के अंदर आता है, कॉस्मेटिक में आता है, हर्बल प्रोडक्ट्स के रूप में जाना जाता है। तो आप इस प्रोडक्ट को आराम से एक्सपोर्ट कर सकते हैं। इसके मल्टीपल लेवल पे मल्टीपल डिफरेंट काइंड ऑफ आप जो है प्रोडक्ट्स बना के भी इंटरनेशनल मार्केट में लॉन्च कर सकते हैं। जैसे आप हर्बल शॉप बना सकते हैं, मुल्तानी मिट्टी का फेस वॉश बना सकते हैं, ऐसे कई सारे अलग अलग टाइप के जो है प्रोडक्ट्स आप जो है इस पर डेवलप कर सकते हैं और आराम से जो है आप इसको एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ से मुल्तानी मिट्टी भी जो है एक्सपोर्ट की जा सकती है। यहाँ पे एक बहुत स्पेशल क्वालिटी की साड़ी डिजाइन की जाती है, जो कि एक कोटा डोरिया साड़ी, वर्ल्ड फेमस साड़ी है दोस्तों, क्योंकि ये हैंडमेड साड़ी होती है, बहुत ज़्यादा महंगी आती है, एक्सपेंसिव साड़ी होती है और बहुत ही अच्छी लगती है। तो अगर आप राजस्थान से हैं तो यहाँ पे राजस्थान के कोटा जिले के पास केथुन कस्बे से जो है आप इसको परचेज कर सकते हैं। कई सारे परंपरागत जो जिनका शुरू से बिजनेस है वो लोग इस बिजनेस को कर रहे हैं और ये जो साड़ी है बहुत अच्छी मार्केट के अंदर चल रही है और इंटरनेशनल मार्केट में इसकी हंड्रेड परसेंट डिमांड है। तो आप इस तरीके का जो हैंडवर्क वाली जो साड़ीज़ है या कोटा डोरिया की जो साड़ीज़ है वो भी आप परचेज करके यहाँ से एक्सपोर्ट कर सकते हैं और आपको आराम से इसकी सोर्सिंग हो जाएगी। एक छोटे से गांव से जो है आप इसको परचेज करेंगे और सीधा सीधा इंटरनेशनल मार्केट में लॉन्च कर सकते हैं। इसके लिए आप जो है ई कॉमर्स का भी यूज कर सकते हैं, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का भी यूज कर सकते हैं और डायरेक्ट बायर फाइंडिंग करके भी आप इंटरनेशनल मार्केट में अपने इस प्रोडक्ट को बेच सकते हैं। और ये भी आपका एडवांस पेमेंट प्रोडक्ट है जिसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी आराम से एक्सपोर्ट करने में। तो इस उसके अलावा जो यहाँ से काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट निकलता है, एक sand stone, lime stone, quartz powder वगैरह, आप जो मिनरल्स होते हैं वो भी आप राजस्थान से काफ़ी अच्छे एक्सपोर्ट कर सकते हैं। राजस्थान के भीलवाड़ा जिले के पास से बिजोलिया के अंदर, डाबी के अंदर जो बूंदी जिले में आता है, इन सब में माइंस है सैंड स्टोन की, तो यहाँ से आप एक्सपोर्ट कर पाएंगे। और इसके अलावा राजसमंद साइड में या दूसरा और पार्ट में यहाँ पे क्वार्ट्स की कई सारे पत्थर मिलते हैं, तो उनका लम्प्स जो है एक्सपोर्ट किए जाते हैं, क्वार्ट्ज लम्प्स वगैरह, जो कि सिरामिक इंडस्ट्री में, टेलकम इंडस्ट्री में काम आते हैं। तो क्वार्ट्स पाउडर भी अच्छा एक्सपोर्ट होता है। और इसके अलावा कई सारे दूसरे मिनरल्स भी जो है आप राजस्थान से कर सकते हैं, जिसके अंदर आपका लाइम स्टोन वगैरह भी आप आराम से यहाँ से एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो ये भी प्रोडक्ट जो है प्रचुर मात्रा में जो है राजस्थान में आपको मिलेगा और आप जो है इसका ईजी वे में यहाँ से एक्सपोर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों बात करें लास्ट और फाइनल प्रोडक्ट्स की, तो यहाँ पे आती है पेंटिंग्स। तो आप राजस्थानी पेंटिंग्स जो है एक्सपोर्ट कर सकते हैं, जिसमें राजा महाराजा की जो है पुराने टाइप की या पुरानी जो चित्रशैली रहती है उस टाइप की जो है पेंटिंग्स यहाँ पे आपको मिल जाती हैं। तो आप आराम से उन पेंटिंग्स को भी एक्सपोर्ट कर सकते हैं, जिसमें आप देखेंगे जो वॉर सीन होते हैं या राजाओं के जो दरबार होते हैं उस टाइप के सीन्स की जो है कई सारी पेंटिंग्स जो है यहाँ अवेलेबल रहती है। तो इस टाइप से आप जो है आप राजस्थानी जो पूरी पुरानी संस्कृति है उससे रिलेटेड जो है पेंटिंग्स भी जो है आप यहाँ से एक्सपोर्ट कर पाएंगे। तो बहुत अच्छी चीज़ है जो मैंने आपको बताई। आप कम बजट के अंदर और एडवांस पेमेंट के ऊपर राजस्थान से कई सारे ऐसे प्रोडक्ट हैं जो आप आराम से यहाँ से एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों अगर आप राजस्थान से और आप जो हैं इस export business को करना चाहते हैं तो आपको ये वीडियो में दी गई जानकारी बहुत पसंद आई होगी। तो इसी के साथ मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप सीखना चाहते हैं कंप्लीटली export एंड import तो ज्वाइन कर सकते हैं हमारा सेवन डेज का एक ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम, जिसके अंदर मैं आपको प्रैक्टिकली सिखाऊंगा कि किस तरीके से इंडिया से आपको एक्सपोर्ट करना है, किस तरीके से आपको अपना बायर फाइंड करना है, किस तरीके से उनसे पेमेंट लेना है, शिपिंग के क्या प्रोसीजर है। अगर आप राजस्थान से हैं और या इंडिया के किसी भी कोने से आप हैं तो सीख सकते हैं हमारे सेवन डेज के ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम के अंदर, जिसमें हम कंप्लीटली आपको export import सिखाते हैं। तो आप ऑनलाइन भी ज्वाइन कर सकते हैं और आप थ्री डेज का offline training session Kota Rajasthan में आके भी ज्वाइन कर सकते हैं। जी हाँ, हमारा ऑफिस जो है कोटा के अंदर है, आप यहाँ पे आके ऑफलाइन थ्री डेज का ट्रेनिंग सेशन भी कर सकते हैं, जिसके अंदर भी हम आपको प्रैक्टिकली पूरी चीजें समझाते हैं कि इंडिया से export import का बिजनेस कैसे शुरू किया जाए। तो ट्रेनिंग के बारे में ज्यादा जानकारी के लिए आप हमें स्क्रीन पे दिए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, हमें फॉलो कर सकते हैं सोशल मीडिया पे, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.